हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं South Indian style chicken roast. तो ये CHICKEN ROAST बनाने के लिए हम सबसे पहले 500 ग्राम चिकन लेंगे और इसमें एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिरी पाउडर और एक चम्मच चिकन मसाला, आधा चम्मच चिली सॉस, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक, छोटी चम्मच सोया सॉस, छोटी चम्मच दही। अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इस मिक्स को हम 10 मिनट तक बाजू में रख देंगे। अब ये साउथ इंडियन स्टाइल रोस्ट बनाने के लिए हम नारियल के तेल का इस्तेमाल करेंगे, इससे इसका टेस्ट अच्छा आएगा। तो अब पैन में दो बड़ा चम्मच नारियल का तेल लेंगे, इसमें एक चम्मच कुचला हुआ लहसुन, आधा चम्मच कटा हुआ अदरक और एक मिर्ची को भी हम डाल के एक मिनट तक पकाएँगे। अब इसमें एक कप कटा हुआ प्याज डाल के मिक्स करेंगे। आधा चम्मच नमक डाल के इसे अच्छी तरह से दो मिनट तक पकाएँगे। अब इसमें बाजू में रखा हुआ चिकन लेके ऐड करेंगे। अच्छी तरह मिला लेंगे। इसे अब हम ढक कर पाँच मिनट तक पकाएँगे। पाँच मिनट होने के बाद इसे एक बार अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसमें हम दो चम्मच नारियल का तेल डालेंगे और इसमें आधा चम्मच कश्मीरी चिली पाउडर और एक चौथाई चम्मच काली मिरी पाउडर। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और दो मिनट तक धीमी आंच में इसे पकाएँगे। दो मिनट के बाद हमारा CHICKEN ROAST यहाँ बनके तैयार है। आप इस CHICKEN ROAST को चावल और चपाती के साथ खा सकते हैं। आप भी ऐसा CHICKEN ROAST नारियल के तेल में बनाइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.